नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पर स्वागत करता हूं। और कल जितने लोगों ने वीडियो देखा होगा सारे लेवल्स उनको पता होगा, जैसे कि हमने जो भी लेवल्स पर ट्रेड किया था वो सारे लेवल्स आपको मैंने बताए थे। और जितने लोगों ने भी ट्रेड किया होगा हर एक लेवल्स पर अच्छे खासे पैसे सबको बने होंगे। तो हम लोग ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, बट हाँ थोड़ा थोड़ा देखेंगे कि कल हमने कौन से लेवल दिए थे और आज वो मार्केट में वो लेवल काम हुआ है या नहीं हुआ है, वो हम लोग यहाँ पर देखेंगे। चलिए तो पहले शुरू करते हैं TataMotors के ऊपर। TataMotors पे हमने क्या लेवल दिए थे और आज वो मार्केट में काम हुआ है नहीं हुआ है, और कल के लिए देखेंगे कल कौन से लेवल पर आप उसको ट्रेड कर सकते हो। जितने सारे मैं स्टॉक्स आपको देता हूँ इंट्राडे के अंदर, और कल एक कमेंट में देख रहा था कि मैं उनको बता देना चाहता हूँ, सर मैं पाँच मिनट और पंद्रह मिनट के चार्ट पर भी देखता हूँ, खास करके मैं पंद्रह मिनट और वन डे कैंडल देखता हूँ। जैसे कि मुझे इंट्राडे में काम करना है तो फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम मेरे लिए काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम मेरे लिए काफ़ी अच्छा साबित होता है। मैं बेसिकली फिफ्टीन मिनट और फाइव मिनट का टाइम फ्रेम पे ही काम करता हूँ। बट आपको जैसे कि कल के लिए मैं एनालिसिस करके बताता हूँ, इसीलिए मुझे आपको डेली चार्ट दिखाना पड़ता है। डेली चार्ट अगर बिना देखे अगर आप लोग एनालिसिस करते हो तो वो थोड़ा परफेक्टली मैच नहीं होगा। तो डेली चार्ट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कल के लिए। तो ये जो है आज मार्केट में क्या ट्रेड हो रहा है और इन, आप लाइव मार्केट में कैसे क्या काम करोगे, उसके लिए आपको पाँच और पंद्रह मिनट का चार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पर कल के लिए आप काम करोगे उसके लिए आपको वन डे चार्ट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलते हैं डायरेक्टली लेवल्स के ऊपर, और वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखिए, वीडियो को स्किप मत करिए। अगर वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करिए। अभी भी मैं बता दे रहा हूँ आपको, आप लोग अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, आप लोग एक कदम यानी कि एक सब्सक्राइब का बटन मेरे लिए काफ़ी अच्छा लगता है और मुझे मोटिवेशन मिलता है आप लोग सब्सक्राइब करने से। आगे चल के ऐसे ही आपको प्रॉफिटेबल वीडियो बना के दूं, इसीलिए प्लीज़ मेरा तरफ से आपसे आपको निवेदन है, प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा के मुझे मोटिवेट कीजिएगा। चलिए चलते हैं TataMotors के ऊपर। और TataMotors का लेवल हमने क्या बताया था, फोर थर्टी थ्री फोर्टी फाइव पैसा का सपोर्ट रहेगा। अगर फोर थर्टी थ्री फोर्टी फाइव पैसा के नीचे अगर सस्टेन करता है आप उसको सेल कर सकते हो। टारगेट कहाँ तक दिया था, फोर ट्वेंटी नाइन थर्टी पैसा। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा कि हमने आ, जो लेवल आपको बताया था तो सेल के लिए काफी नीचे था और रेजिस्टेंस हमारा कहाँ था, four thirty seven, four thirty seven thirty five पैसा। बट हमारा रेजिस्टेंस यहाँ पर हीट नहीं हुआ, थर्टी फाइव के आसपास से मार्केट नीचे आने लगा। तो स्टिल हमारा फोर ट्वेंटी नाइन थर्टी पैसा का टारगेट था, वो टारगेट यहाँ पर अचीव होकर फोर ट्वेंटी एट पे लो लगाया। तो चलते हैं कल के लिए। जैसे कि मैंने आपको एक चीज़ बताया था कि मार्केट कभी भी एक ही स्लॉट में ऊपर नहीं जाता है, वो पहले क्या करता है, एक मोमेंटम एक मोमेंटम करने के बाद थोड़ा पॉज लेता है, थोड़ा मार्केट को यहाँ पर नीचे आने दीजिए। अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो यहाँ से उसको एक बड़ा सा मूव यहाँ से लेना चाहिए। तो ये चीज़ आप लोग फॉलो करो, क्योंकि प्राइस एक्शन ऐसे ही काम करता है। इसीलिए आपको मैं बोलता हूँ कि प्राइस एक्शन सीख लो काम करने के लिए, क्योंकि बगैर प्राइस एक्शन आप लोग काम नहीं कर सकते। सिर्फ सिर्फ आपको बाई करोगे मार्केट आपका स्टॉप लॉस हिट करेगा, सेल करोगे स्टॉप लॉस हिट करेगा, कहाँ से कैसे ट्रेड लेना है आपको समझ नहीं आएगा। तो इसीलिए आपको मैं बोलता हूँ कि डेली चार्ट अगर आपको नहीं देख रही हो तो डेली चार्ट भी आपको देखना पड़ेगा। तो देखते हैं हम लोग लेवल्स के ऊपर चलते हैं कि आ, कल आपको इन लेवल्स के ऊपर कैसे ट्रेड कर सकते हो। पहले चलते हैं सपोर्ट के ऊपर और TataMotors का सपोर्ट हम लोग अभी देखेंगे। TataMotors का सपोर्ट रहेगा फोर ट्वेंटी एट फिफ्टीन पैसा। फोर ट्वेंटी एट फिफ्टीन पैसा के नीचे अगर आप लोग सेल करते हो, पहला टारगेट रहेगा फोर ट्वेंटी फोर, उसके नीचे भी चलता है तो फोर वन नाइन नाइन्टी पैसा। चलिए फोर ट्वेंटी एट फिफ्टीन पैसा के नीचे अगर आपको TataMotors देखने को मिले, आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा फोर ट्वेंटी फोर, फोर ट्वेंटी फोर के नीचे फोर वन नाइन नाइन्टी पैसा। रेजिस्टेंस आपका कहाँ रहेगा? रेजिस्टेंस होना चाहिए फोर थर्टी वन पे। फोर थर्टी वन की फोर थर्टी वन सिक्सटी पैसा के ऊपर जैसे सस्टेन करता है आप उसको इंट्राडे के अंदर बाई कर सकते हो। टारगेट आपका रहेगा फोर थर्टी फाइव, आज का डे हाई आपका पहला टारगेट रहेगा। दूसरा रहेगा फोर थर्टी नाइन फोर्टी पैसा। तीसरा टारगेट आपको यहाँ पर four forty three eighty five पैसा हो सकता है। तो गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस है वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए, प्लीज आप लोग वो लेवल्स नोट करके मार्केट में जरूर ट्रेड करिएगा। चलिए नेक्स्ट स्टॉक्स के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट आपका रहेगा डीएलएफ। डीएलएफ पे भी काफी अच्छा एनालिसिस हमने किए थे और हमारा रेजिस्टेंस को वो रिस्पेक्ट कर रहा है। तो हम लोग अभी देखेंगे कि आगे ये लेवल्स ब्रेक करता है या नहीं करता है, या फिर यहाँ से एक मोमेंटम आपको नीचे की ओर, क्योंकि यहाँ से अगर आप देखोगे नॉर्मली मैं आपको यहाँ से ड्रॉ करके दिखा देता हूँ, तो एक नॉर्मली एक ट्रेंड यहाँ पर एक चल रहा है बाइंग साइड पे। तो अगर ये जो यहाँ पर ब्रेक करता है ना, तब जाके आपको यहाँ यहाँ इसके ऊपर ट्रेड होना कर सकता है। जब तक इसके ऊपर ट्रेड नहीं होता, सस्टेन नहीं करता है, थोड़ा नीचे आके ये में भी ऊपर जा सकता है। तो इसीलिए आप लोग ये चीज़ को थोड़ा फॉलो करो यहाँ पर, क्योंकि प्राइस एक्शन को समझना पड़ेगा आपको, बिना प्राइस एक्शन आप काम नहीं कर पाओगे। चलिए तो कल क्या लेवल्स आपको बताए थे वो कल का लेवल और कल के लिए हम लोग लेवल देखते हैं। 342 का सपोर्ट मैंने आपको बताया था, 342 के नीचे अगर चले तो 339, 336 20 पैसा, रेजिस्टेंस 347.80, अगर उसके ऊपर चलता है 350 रुपीज़ 30 पैसा। एक बार बता देता हूँ, आपका डे हाई लगा है three fifty rupees fifty three fifty rupees sixty पैसा का डे हाई लगा है आज, और लो लगा है 342.85 पैसा, यानी कि 342 का जो टारगेट था हमारा 342 उसको उसने हिट कर दिया, 342.30 पैसा का लो लगाया। तो इसीलिए आपको मैं बोलता हूँ कि जब भी कुछ लेवल्स आपको बताता हूँ उन लेवल्स को आप नोट करके ट्रेड करो, सो that आपको काम करने में मजा आए और काम करने में आपको ईजी हो, क्योंकि लेवल्स के ऊपर आप अगर काम करते हो, इसीलिए आपको मैं बोलता हूँ अगर किसी को भी ट्रेनिंग प्रोग्राम वगैरह ज्वाइन करना है मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मेरा डिस्क्रिप्शन पे ईमेल आईडी है, अभी तो मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर दे दिया हूँ। अगर कोई भी पेड चैनल पेड सर्विस में ज्वाइन करना चाहते हो, जेन्यूनली जो लोग ज्वाइन करना चाहते हो, जो लोग पैसा कमाना चाहते हैं, ऐसा कि मजाक से या फिर थोड़ा इंक्वायरी कर लेते हैं, इस पर्पज़ पे कोई भी मैसेज या कॉल मत करिए उस नंबर पर। आप जो लोग पैसा कमाना चाहते हो, जो लोग पैसा दे के पैसा कमाना चाहते हो, वही लोग कांटेक्ट करें उस नंबर पर। व्हाट्सअप नंबर है, वो कॉलिंग नंबर है, मैंने आपको दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन के नीचे, एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए। उसके साथ साथ थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे जाइए, वहाँ पर मेरा कंपनी का ईमेल आईडी है, आप लोग मुझे मेल करके ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में जानकारी ले सकते हो। चलिए हम लोग लेवल्स के ऊपर चलते हैं। डीएलएफ का लेवल रहेगा 346.45 पैसा। याद रखिए अगर डीएलएफ 346, 346 के नीचे, 346.45 पैसे के नीचे अगर सस्टेन करता है, आप उसको सेल कर सकते हो। पहला टारगेट आपका रहेगा 342.30 पैसा, उसके नीचे भी चलता है 339.25 पैसा, और उसके नीचे भी चलता है 336.20 पैसा। काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं कि सपोर्ट के ऊपर आते ही आ, मतलब वो लोग बाई कर लेते हैं। दोस्त सपोर्ट के ऊपर बाई करना सही है, गलत डिसीजन नहीं है, बट सपोर्ट के ऊपर सस्टेन होना ज़रूरी है। जब तक सपोर्ट के ऊपर सस्टेन नहीं करेगा आप लोग बाई नहीं कर सकते, क्योंकि सपोर्ट अगर ब्रेक करता है तो नीचे गिरने के चांसेस यहाँ पर ज़्यादा होता है। चलो तो रेजिस्टेंस आपका रहेगा थ्री फिफ्टी रुपीज़ ट्वेंटी थर्टी पैसा। जैसे ही थ्री फिफ्टी थर्टी पैसा के ऊपर सस्टेन करता है बाई कर सकते हो। टारगेट रहेगा थ्री फिफ्टी फाइव सिक्सटी फाइव पैसा, थ्री फिफ्टी एट फिफ्टी पैसा और थ्री सिक्सटी वन टेन पैसा। यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिल सकते हैं डीएलएफ में। तो इसीलिए आपको बोलता हूँ कि डीएलएफ का जो भी लेवल्स आपको मैं प्रोवाइड करता हूँ या फिर कोई भी स्टॉक्स का कोई लेवल प्रोवाइड करता हूँ, उन लेवल्स को आप नोट करिए पेपर पेन में, या फिर अगर आपको मोबाइल पे लैपटॉप पे आप लिखना चाहते हो लिख लीजिए। इसको लेकर आपको क्या बेनिफिट मिलता है, मार्केट ओपन होने से पहले उन लेवल्स को आप चार्ट के अंदर जब आप उसको ड्रॉ करके रखते हो ना, आपको काम करने में ईजी होता है। इसीलिए मैं आपको थोड़ा हेल्प हो जाए, इसीलिए मैं वर्ड फाइल में आपको लिख के आपको अभी प्रेजेंट कर रहा हूँ, सो that आप उसको स्क्रीनशॉट लेके आप लोग अपने काम में उसको इस्तेमाल कर सको।
तो गाइस अगर आपको ये अच्छा लगता है कि मैं आप लोग को लेवल्स स्क्रीन के ऊपर दिखा दे रहा हूं, तो अगर आपको इजी होता है तो प्लीज़ एक उसके लिए लाइक ज़रूर करिएगा और साथ ही साथ एक सब्सक्राइब का बटन अभी तक जितने लोगों ने नहीं किया है तुरंत सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर प्रेस करके ऑन कर दीजिए, सो दैट इन फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करता हूं आपको पता चले। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा Ashok Leyland. Ashok Leyland पर हम इतना बड़ा मोमेंटम नहीं था, बट हाँ हमारा लेवल्स के ऊपर मार्केट ने ट्रेड हुआ, तो हम लोग चलते हैं कि कल उसके ऊपर कैसे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। Ashok Leyland का सपोर्ट रहेगा 142.45 पैसा। अगर 145, 42, 45 पैसा के नीचे अगर सस्टेन करता है आप उसको सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 140 रुपीज 25 पैसा, दूसरा रहेगा वन, 141 और 140 रुपीज 25 पैसा। यहाँ पे टारगेट थोड़ा छोटा छोटा है, बट आपको थोड़ा मैनेज करना पड़ेगा, बट हाँ आपको पैसा अच्छे तरह से मिल सकता है एक बार अगर सपोर्ट के नीचे सस्टेन करता है तो। 142.45 पैसा के नीचे 141, 140 रुपीज 25 पैसा और उसके नीचे भी चलता है 139 रुपीज 55 पैसा, यहाँ तक आपको टारगेट मिलेगा। रेजिस्टेंस आपका रहेगा 143.95 पैसा। जैसे ही 143.95 पैसे के ऊपर सस्टेन करता है 145.45 पैसा, उसके ऊपर भी चलता है 147.90 पैसा, और अगर ये ऊपर चलता है तो जरूरत पड़ने पर आपको इसमें 149.80 पैसा तक भी टारगेट देखने को मिलेगा। तो ध्यान रखिए जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस है आप उनके ऊपर ट्रेड करने से पहले एक बार देखिए वो लेवल्स के ऊपर सस्टेन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, उसी हिसाब से आप लोग उसको ट्रेड कर सकते हो। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट ITC के ऊपर देखेंगे। ITC के ऊपर लेवल्स डिस्कस करने से पहले मेरा आपसे निवेदन है, अगर किसी को फ्री टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना है डिस्क्रिप्शन पे उस टेलीग्राम का लिंक मैंने दिया हुआ है, और किसी को भी अगर पेड चैनल ज्वाइन करना है डिस्क्रिप्शन पे मेरा अपना व्हाट्सएप नंबर और कॉलिंग नंबर दे दिया हूँ। अगर कोई चाहते हो तो आप लोग व्हाट्सएप पर मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो कि पेड सर्विस के बारे में। बट हाँ, इससे ये मेरा आपसे निवेदन है, अगर आप लोग पेमेंट, अगर आप लोग पे करके कुछ ट्रेडिंग आइडियाज लेना चाहते हो, कोई मार्केट में सपोर्ट लेना चाहते हो, ट्रेडिंग मतलब कहाँ पर बाई करना है, कहाँ पर एग्जिट करना है, अगर पे करके आपको करना है तो प्लीज़ आप लोग व्हाट्सएप करिए। थोड़ा इंक्वायरी करने के लिए, मजा लेने के लिए आप प्लीज़ उस नंबर पे कांटेक्ट मत करिएगा। चलिए ITC के ऊपर देखते हैं। ITC का लेवल्स हमने क्या बताया था, नहीं 294.50 पैसा के नीचे अगर चलता है तब जाके आप लोग उसको सेल कर सकते हो। तो टारगेट करीबन हमारा two eighty seven, eighty five, eighty eight के आसपास का था, बट उतना नीचे नहीं गया, टू नाइन्टी, नाइन्टी वन के आसपास रुका। 292 का टारगेट भी हमने यहाँ पर प्लान किया था, तो इतना बड़ा मोमेंटम नहीं था। बट हाँ, एक चीज़ हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि कभी भी मार्केट एक ही स्लॉट पे ऊपर नहीं जाता, तो यहाँ से थोड़ा एक मोमेंटम अगर ऊपर जाना है तो मार्केट को ऐसा प्राइस एक्शन यहाँ पर बनाना पड़ेगा। तो अभी हम लोग देखते हैं कि ये जो प्राइस एक्शन यहाँ पे बना रहा है यहाँ तक आएगा या थोड़ा उससे भी नीचे आ सकता है और ऊपर के लिए मूव करेगा। तो ये सारा चीज़ हम लोग अभी देखेंगे। पहले सपोर्ट के ऊपर चलते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगता है आपको एनालिसिस करना और आपको अगर लेवल्स अगर दे रहा हूँ वो आपको अगर ईजी हो रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए, ITC का लेवल रहेगा टू नाइन्टी रुपीज़ नाइन्टी पैसा। टू नाइन्टी रुपीज़ नाइन्टी पैसे के नीचे अगर सस्टेन करता है आप उसको सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा two eighty eight fifty five fifty पैसा, दूसरा रहेगा टू एटी फोर एटी पैसा। याद रखिए टू नाइन्टी रुपीज़ नाइन्टी पैसा के नीचे आपको ट्रेड होते हुए देखने को मिले, अगर सस्टेन करता है तभी आप उसको सेल कर सकते हो। और रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ टू नाइन्टी थ्री नाइन्टी पैसा का रेजिस्टेंस है, जैसे ही रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन करता है बाई कर सकते हो। काफी दिनों से जो टारगेट आपको दे रहा था टू नाइन्टी सेवन का, तो टू नाइन्टी सिक्स नाइन्टी फाइव पैसा पहला टारगेट, दूसरा टारगेट आपको यहाँ पर हो सकता है थ्री हंड्रेड का, तीसरा टारगेट आपको थ्री जीरो थ्री यहाँ तक आपको देखने को मिल सकता है। ध्यान रखिए टू नाइन्टी थ्री नाइन्टी पैसा के ऊपर ही आप उसको स्ट्रांगली बाई कर सकते हो। तो चलिए गाइस, जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस था आपको सामने में दिखा दे रहा हूँ। काइंडली आप लोग ट्रेड करने से पहले इन लेवल्स को एक बार देख लिए, अपने चार्ट में इसको थोड़ा ड्रॉ करके रखिए सो that आपको ट्रेड करने में इजी हो। और किसी को अगर लिखने में प्रॉब्लम हो रहा है, पेपर पेन आपके पास नहीं है, सिंपल आप उसको स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, मार्केट में काम करने में ईजी होगा। चलिए एक फाइनल स्टॉक के ऊपर चलते हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ऊपर देखेंगे। स्टेट बैंक के ऊपर हम लोग को कैसे लेवल्स मिलेंगे और कैसे हम लोग उन लेवल्स के ऊपर ट्रेड कर सकते हैं। <clears throat> देखिए हम लोग एक चीज़ देख रहे थे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में कि यहाँ पर एक हाई बना के यहाँ से मार्केट नीचे के लिए अभी थोड़ा आ सकता है। मैं इसीलिए आपको बोलता हूँ क्योंकि यहाँ पर एक सपोर्ट है। एक मिनट, चलो, तो मेरे ख्याल से मार्केट को एक बार नीचे आना चाहिए तब जाके आपको ऊपर की ओर एक टारगेट मिल सकता है, क्योंकि जब तक कभी भी मार्केट एक ही स्लॉट में ऊपर नहीं जाता है, आपको भी पता है मार्केट क्या करता है, एक प्राइस एक्शन बिल्ड करता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, ऐसे इस प्रोसेस में मार्केट ट्रेड होता है। तो अभी आपको क्या करना चाहिए, आप, आपको इसका जो लेवल्स है वो लेवल्स को थोड़ा फॉलो करना है और उन लेवल्स के हिसाब से आपको ट्रेड करना चाहिए। तो मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट करना चाहता हूँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 483.10 पैसा के नीचे सस्टेन करता है आप उसको सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा four eighty rupees, four eighty rupees के नीचे अगर चलता है फोर सेवेंटी फाइव फिफ्टी पैसा।
याद रखिए फोर हाँ फोर एट्टी थ्री टेन पैसा के नीचे अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आपको देखने को मिले, सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा फोर एटी, दूसरा रहेगा फोर सेवेंटी फाइव फिफ्टी पैसा और रेजिस्टेंस आपका रहेगा फोर एटी सेवन ट्वेंटी पैसा। जैसे ही फोर एटी सेवन ट्वेंटी पैसा के ऊपर सस्टेन करने लगता है आप उसको बाय कर सकते हो। टारगेट रहेगा four ninety one thirty five पैसा, दूसरा टारगेट रहेगा four ninety six fifty five forty five पैसा और फाइव हंड्रेड, यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा। तो गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस है मैं आपको दे रहा हूँ, क्योंकि इससे पहले अगर आज के लिए मैंने अगर एसबीआई का लेवल अगर बता दूं आपको, फोर एटी एट टेन पैसा का मैंने सपोर्ट दिया था, उसके नीचे मैंने फोर एटी फाइव और फोर एटी ये दो टारगेट आपको मैंने दिए थे। जितने लोगों ने देखा होगा यहाँ पर four ninety, ninety one thirty पैसा के आसपास इसमें एक टारगेट आपको देखने को मिला, ठीक है। फोर, उसके बाद हम आपको यहाँ पर देखने को मिला सपोर्ट के नीचे four eighty three, eighty three ten पैसा के आसपास। तो जो भी लेवल्स आपको मैं प्रोवाइड करता हूँ आपको मार्केट में काम करने में काफ़ी इजी होता है। तो इसीलिए आपको मैं बोलता हूँ बार बार कि आप लोग लेवल्स को फॉलो करके उनके ऊपर ट्रेड जरूर करिए। चलो जो भी लेवल्स था मैंने आपको क्लियरली बता दिया हूँ। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिए सो that आपको इन फ्यूचर में काम करने में ईजी हो। और उसके साथ साथ किसी को अगर फ्री टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है जहां पर मैं थोड़ा बहुत लेवल्स प्रोवाइड करता हूं, आज मैंने निफ्टी के बैंक निफ्टी के ऊपर भी थोड़ा लेवल्स बताए थे, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना। तो आप अगर ऐसे रेगुलर प्रॉफिट में अगर काम करना चाहते हो फ्री ऑफ कॉस्ट में तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप प्रीमियम सर्विस ज्वाइन करना चाहते हो, पेड सर्विस, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन पे मेरा एक व्हाट्सएप नंबर है, आप लोग उसको उठा के लेके मुझे व्हाट्सएप करिए, आपको सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।